नमस्कार, मैं हूं MEHAK SHARMA और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के Karnal से। और इस वक्त हम मौजूद हैं Karnal के पुराने बस अड्डे पर, जहां पर आप देख सकते हैं कि रक्षाबंधन के त्योहार के लिए किस तरीके से महिलाएं अपने बच्चों के साथ भारी लगेज, मिठाई के डब्बे और राखी समेत अब अपने अपने भाइयों के घरों में रवाना हो रही है। मैं आपको बताना चाहूँगी कि हरियाणा सरकार का एक बहुत ही बड़ा और सुनहरा तोहफा महिलाओं और उनके बच्चों को, जिनकी उम्र पंद्रह साल तक है, यानी कि बच्चों की जिनकी उम्र पंद्रह साल तक है, उनकी अब टिकट नहीं लगने वाली है। आज इक्कीस अगस्त बारह बजे से, यानी कि अब बारह बजने ही वाले हैं, बारह बजे से लेकर कल बाईस अगस्त, कल क्योंकि रक्षाबंधन है तो कल रात बारह बजे तक मुफ्त आपको यात्रा करने को मिलेगी। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, चाहे हो प्राइवेट बसेस या फिर हो रोडवेज की बसेस, क्योंकि हमने Karnal के जो जी एम है रोडवेज से, उनसे हमारी पहले भी बात हुई थी, हमने आपको पहले भी खबर दिखाई थी और उन्होंने इस बात की पुष्टि की थी कि ना सिर्फ रोडवेज की बसों में मुफ्त यात्रा होगी बल्कि उसके साथ साथ टिकट नहीं लगेगी, तो इन प्राइवेट बसों पर भी नहीं लगेगी। और उसके साथ साथ जो सिटी बस आप देख सकते हैं पीछे, मैं आपको दिखाना चाहूंगी, ये पिंक कलर की बड़ी प्यारी सी बस होती है। इस बस में भी अब जो महिलाएं हैं अपने पंद्रह साल तक की उम्र के बच्चों के साथ फ्री यात्रा कर पाएंगी, फ्री सफर तय कर पाएंगी और अपने भाइयों के घर आराम से जा पाएंगी। एक बहुत ही सुनहरा और बहुत ही प्यारा तोहफा है हरियाणा सरकार की तरफ से, खट्टर सरकार की तरफ से प्रदेश की तमाम महिलाओं को, यानी कि चंडीगढ़ से लेकर दिल्ली तक का सफर वो तय कर पाएंगी। और पूरे के पूरे हरियाणा राज्य की, प्रदेश की मैं बात करूं तो एक सौ सैंतीस ऐसी हरियाणा रोडवेज की बसें हैं जिनको मुफ्त कर दिया गया। और उसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगी कि Karnal जिले की बात करूं तो Karnal जिले के जो डिप्टी कमिश्नर है, डी सी है निशांत कुमार यादव, उनका भी ये कहना है कि महिलाओं को और उनके साथ उनके बच्चों को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होने देंगे। और ये जो सिटी बसेस भी आप देख रहे हैं, इन पर भी अब महिलाएं फ्री में फ्री में सफर तय कर पाएंगी। और अब आप देख सकते हैं महिलाएं आपको दिखाई भी दे रही होंगी अपने बच्चों के साथ काफी सारे बैग्स काफी सारे बैग समेत, मिठाइयों के डब्बे समेत, राखियों के समेत अब वो अपने अपने भाइयों के घर जाती हुई नजर आ रही है। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील रहेगी कि जितना ज्यादा हो सके इस वीडियो को देखें और इसे शेयर जरूर करें। हालांकि जब पहले हमने आपको ये खबर दिखाई थी उस वक्त टाइमिंग्स के बारे में कोई ज़्यादा जानकारी नहीं थी, क्योंकि यहाँ पर जो बस डिपो वाले हैं या फिर जो रोडवेज जी एम है उनके पास कोई भी ऐसी नोटिफिकेशन नहीं आई थी कि क्या कुछ टाइमिंग्स रहेंगी। लेकिन अब टाइमिंग्स आ गई हैं कि अब बारह बजे से बारह बजे से अब आपको टिकट नहीं लेनी होगी और कल रात बारह बजे तक आप मुफ्त मुफ्त जो है सफ़र तय कर पाएंगे, कोई आपको टिकट नहीं लेनी पड़ेगी। और ये पूरी की पूरी सुविधा महिलाओं को दी गई है, ये तोहफा रक्षाबंधन पर महिलाओं को दिया गया है। मेरे आप सभी लोगों से अपील यही रहेगी कि जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को देखें और इसे शेयर ज़रूर करें। एक बार बस के अंदर की भी तस्वीरें दिखाएंगे, महिलाओं से भी बात करेंगे।
ये आप देख सकते हैं महिलाएं अब बसों में चढ़ती हुई नजर आ रही है। एक बार महिलाओं से ही बात ज़रूर करेंगे कि वो क्या कुछ कहेंगे, क्योंकि एक बड़ा ही सुनहरा और बड़ा ही प्यारा तोहफा रक्षाबंधन पर प्रदेश सरकार की तरफ से महिलाओं को मिला है। हालांकि मैं पिछले वर्ष की बात करूं तो पिछला जो पूरा का पूरा वर्ष था वो कोरोना काल में निकल गया। बसें हालांकि उस समय पर नहीं चल रही थी और पिछले साल भीड़ भी इतनी नहीं दिखाई दे रही थी, लेकिन इस बार त्योहारों की पूरी की पूरी धूम है। हमारे साथ कुछ महिलाएं भी हैं। मैडम, क्या नाम है आपका?
सुंदरा रानी।
कहाँ से हैं?
सलारपुर से।
भाई के घर जा रही हैं?
हाँ जी।
तो आपको ये मालूम है कि अब टिकट नहीं लगने वाली, कल रात बारह बजे तक आप फ्री में सफ़र तय कर पाएंगे, रोडवेज़ की बस हो या प्राइवेट की बस हो।
अच्छा।
अच्छा लग रहा है?
हाँ जी।
तो पंद्रह साल के बच्चों तक की भी टिकट नहीं लगने वाली, बच्चे भी हैं आपके साथ?
अठारह साल का छोरा है।
अच्छा, अठारह साल के, तो उनकी तो लगेगी खैर, <laughs> लेकिन आप फ्री में जा पाएंगी।
ठीक है।
तो आप देख सकते हैं महिलाएं काफ़ी ज़्यादा खुश हैं, क्योंकि रक्षाबंधन पर उनको उम्मीद होती है कि भाई उन्हें अच्छे अच्छे उपहार देंगे, तोहफे देंगे, नकदी देंगे। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगी कि महिलाओं को प्रदेश सरकार की तरफ से भी एक अच्छा तोहफा ये मिला है कि उनके टिकट के पैसे ज़रूर इस बार बच रहे हैं। कुछ और भी महिलाएं यहाँ पर मौजूद हैं, एक बार उनसे भी बात करते हैं। क्या नाम है मैडम आपका?
दर्शना।
कहाँ से हैं?
दर्शना पानीपत से।
कहाँ जा रही हैं?
पानीपत।
पानीपत जा रही हैं?
हाँ, वापसी जा रहे हैं।
तो बिल्कुल अब आ, पहली बार ऐसा देखने को मिलता है कि पूरे साल भर में टिकट नहीं लेनी पड़ेगी। आज
टिकट तो लेके आए हैं मैडम।
पहले लेकर आए हो, लेकिन अब बारह बजे से तो बिल्कुल फ्री है,
अच्छा ठीक है। बा, बा, हाँ जी, अच्छा लग रहा, बहुत अच्छा।
तो अच्छा लग रहा है। तो हरियाणा सरकार को कुछ कहना चाहेंगे?
अच्छा किया उन्होंने, बहुत अच्छा किया है लेडीज के लिए।
वैसे तो हर साल करते हैं, लेकिन पिछले साल क्योंकि कोरोना काल था, बसेस नहीं चल रही थी।
हाँ जी, कोरोना में पहली बार हुआ ऐसा। हाँ जी, पहली बार हुआ।
कोरोना में पहली बार हुआ है कि बसों आ, में टिकट लेनी पड़ी थी, या फिर पिछली बार तो बसें खैर चल ही नहीं रही थी, लेकिन इस बार फिर से त्योहारों की धूम दिखाई दे रही है। बाजारों में भी राखियां ही राखियां आपको देखने को मिली थी और इस बार आप देख सकते हैं महिलाएं जितनी भी यहाँ पर है अपने बच्चों के साथ काफ़ी सामान के साथ भी है, मिठाइयों के डब्बे भी उनमें रखे हुए हैं और उसके अलावा राखियाँ लेकर बड़े ही चेहरे पर एक स्माइल के साथ अपने अपने भाइयों के घर जा रही हैं। कुछ महिलाएं पानीपत जा रही हैं, कुछ चंडीगढ़ जा रही हैं, कुछ दिल्ली जाएंगे, लेकिन बड़ी बात और बड़ी जानकारी है कि आपको टिकट नहीं लेनी पड़ेगी। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जिस बस में इस वक्त मैं मौजूद हूँ, जब मैं कॉलेज टाइम में थी तब ये बस मेरे भी शहर के बाहर आती थी। मैं आपको बताना चाहूँगी ये बस स्पेशल हरियाणा सरकार ने महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए लगवाई थी और आज इस बस को एक अलग तरीके से यहाँ पर खड़ा किया गया है कि महिलाओं को आज ज़्यादा जो है सफ़र तय करने दिया जाए, यानी कि अब ये ज़्यादा रूट तय करेगी। और मैं आपको बताना चाहूँगी वैसे ये बस जो है Karnal से कुरुक्षेत्र आपको हाईवे पर चढ़ती हुई दिखी होगी, लेकिन आज जो है यहाँ पर ये यहाँ पर Karnal के पुराने बस स्टैंड पर खड़ी हुई है। जो इनके ड्राइवर हैं उनसे एक बार बात करेंगे। सर, क्या नाम है आपका?
जी, प्रभात भूषण है।
सर, रक्षाबंधन पर आपको कोई स्पेशल दिशा निर्देश भी दिए गए हैं?
हमारे को तो सिर्फ यही दिशा निर्देश है कि भाई अपना तन मन से काम करना है, किसी भी पैसेंजर को किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए।
हम्म तो महिलाओं के लिए ये आज स्पेशल बस और फ्री वो से, आ, सफ़र करेंगे आज, कोई टिकट नहीं ली जाएगी कल रात बारह बजे तक।
हाँ जी, महिलाओं के लिए भी और पुरुषों के। हाँ जी, फ्री सफ़र करेंगे, कोई टिकट। हाँ जी।
तो आप देख सकते हैं सर, ये आ, वैसे बस चलने कहाँ वाली है अब,
बस इसका टाइम है जी साढ़े बारह का।
तो कहाँ से कहाँ का सफ़र तय करेगी ये?
ये Karnal से कुरुक्षेत्र का।
Karnal से कुरुक्षेत्र महिलाएं लड़कियां हो जाना चाहती हैं तो फ्री में जाएंगी।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
आप देख सकते हैं Karnal से कुरुक्षेत्र अगर महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, फ्री में जाना चाहती हैं तो फ्री में जा सकते हैं। बस अभी खाली है, इसका समय कुछ ही देर का है, मतलब चलने वाला है। और यहाँ पर अब आप बैठ सकती हैं इस बस में आके। जिन महिलाओं को, जिन लड़कियों को नहीं पता और जिन्होंने कुरुक्षेत्र तक का सफ़र तय करना है वो अब आ सकती हैं कुछ ही देर में। आप देख सकते हैं बस चल भी पड़ी है और आगे लगेगी थोड़ी सी, ताकि महिलाएं हो, लड़कियां हो इस बस में आगे चल पाएँ। जो यहाँ के जी एम है रोडवेज से, उनसे एक बार बात ज़रूर करेंगे और जानेंगे कि और क्या कुछ खास है इस रक्षाबंधन पर। तो इस वक्त हमारे साथ Karnal से जी एम रोडवेज है मिस्टर कुलदीप सिंह, उनके साथ जुड़ेंगे और बात करेंगे। सर, पहले जिस वक्त हम आए थे, ये खबर दिखाई थी, उस वक्त आपके पास कोई रिटर्न में नोटिफिकेशन नहीं आया था कि क्या टाइमिंग्स रहेंगी, क्या डेट रहेंगी, लेकिन अब नोटिफिकेशन भी आ गया, हर कोई जान भी चुका है। लेकिन मैं चाहूँगी कि आप अपने मुँह से बताएं सबको कि क्या है नोटिफिकेशन और क्या क्या टाइमिंग्स रहेंगी फ्री होने के लिए।
आज बारह बजे से महिला और पंद्रह वर्ष तक का है उनका बच्चा, वो फ्री ट्रेवलिंग कर सकते हैं। और ये हमारी बाईस तारीख बाईस तारीख रात के बारह बजे तक ये लागू रहेगा, जी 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 जी।
यानी कि कल रात बारह बजे तक। तो सर, जो Karnal के डिप्टी कमिश्नर हैं निशांत कुमार यादव, उनका ये कहना है कि सिटी बसेस का भी उन्होंने जिक्र किया है कि सिटी बसेस भी आज फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगी, यानी कि उसमें टिकट नहीं लेने की ज़रूरत रहेगी। तो सिटी बसेस के बारे में तो जो, जो जानकारी कि वो तो चल ही नहीं रही, ऐसा कुछ है?
अब वो नगर निगम के अंडर है अभी, वो अभी हमें हरियाणा रोडवेज को नहीं मिली है। इनका प्रपोजल भेजा हुआ है ऊपर, वो मिल जाएंगे तो हम चालू कर देंगे।
सर, मैं आपसे चाहूँगी कि क्योंकि आप Karnal से रोडवेज़ के जी एम हैं, तो चाहूँगी कि हमारे जितने भी दर्शक हैं तमाम, उनको आप रक्षाबंधन की एक बार बधाई ज़रूर दें।
हाँ, सभी Karnal वासियों को और हरियाणा वासियों को, सभी के लिए ही है, भारतवासियों के लिए भी है। रक्षाबंधन की आज बहुत बहुत बधाई, कल की बाईस तारीख को है जो।
बिल्कुल, प्रदेश सरकार यानी कि हरियाणा सरकार की तरफ से तो आपको एक बड़ी सौगात मिल ही चुकी है, लेकिन जितने भी हमारे I B N twenty four के तमाम दर्शक हैं, तमाम व्यूवर्स हैं, आप सभी को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।